लेखा सास्तर कक्सावारा अध्याइपांच कम्पनी लेखे अंसों रिणों पत्रों का निर्गवन बी नमस्कार मित्रों में रामादार बटू का आपका स्वागत करता हूँ मैं एक स्वाइपाठी विद्यारती हूँ मैं इस परकार पढ़ता हूँ कि मुझे सत्र परतिस से अधीक याद हो जाता है परशन एक कम्पनी अधिनियम 2013 की अनुसुची थर्ड के अनुसार परतेगवर्ग की पूंजी को किन रूपों में दर्साना आवश्यक है उत्तर अधिक्तम पूंजी दो निर्गमेट पूंजी और तीन पार्ठित पूंजी की रूप में दर्साना आवश्यक है परशन दो अधिकर्थ पूंजी कि से कहते हैं उत्तर कंपनी अधिनियम 2013 की दाराद दो आठ के अनुसार अधिकर्थ पुंजी या पंजीगर्थ पुंजी से आसाए उस पुंजी से है जो कंपनी के पारसद सीमा नियम दुआरा अधिकर्थ पुंजी की अधिक्तम राशी हो कमपनी के पारसद सीमा नियम में पूनजी की अधिकतम राशी व्यक्त की जाती है उसे अधिगर्थ पूंजी कहते हैं, इस पूंजी में धोनों परकार के अंसों समता अंस तथा पुर्वादिगार अंस को पर्थक पर्थक दर्शाया जाता है परशन तीन, निर्गमित पूंजी किसे कहते हैं, कुट्तर, कमपनी अधिनियम की धारा, 2013 की धारा, दो पच्चास के अनुसार निर्गमित पूंजी से आसे ऐसी पूंजी से है जिसे कमपनी द्वारा समय समय पर अभिदान के लिए निर्गमित किया जाता है इस परकार निर्गमित पूंजी अधिगर्थ पूंजी का ही एक भाग है जिसे कमपनी द्वारा अभिदान के लिए नर्गमित किया गया हो कंपनी द्वारा जनता को नगद धनिया किसी अन्य परतिफल के बदले निर्गमित किये गए अंसों के अंकित मुले को निर्गमित पुंजी कहते हैं पर्षन चार पार्थित पुंजी किसे कहते हैं उत्तर कंपनी अधिनियम 2013-1286 के अनुसार पार्थित पुंजी से आशा है पुंजी के उस भाग से है जो समय समय पर कंपनी के सदस्चों द्वारा पार्थित की गई हो इस परकार पार्थित पुंजी या अविदत पुंजी न जा चुका है? परस्ट 5, मांगी गई पूंजी कीसे कहते हैं, उत्तर, कमपनी अदिनियम, 2013 जी धारा 21. अभाग जिसे कमपनी दुआरा अंजिदारियों से मांगा जा चुका हूँ. पर्षन 6 पर्दत पूंजी किसे कहते हैं उत्तर कम्पनी अधिनियम 2013 की धारा 244 के अनुसार पर्दत अंस पूंजी से आ से जमा किये उन धनराशियों के योग के समतुले से है जो निर्गमित किये अंस ओपर पर्दत रूप से प्राप्थ हो गई हो तता इसमें कम्पनी के अंसों के संदर्म में पर्दत रूप में जमा की गई राशी सामिल है लेकिन इसमें ऐसे अंसों के सम्मंद में प्राप्थ अन्य राशी जिसे किसी भी नाम से जाना जाता हो को सामिल नहीं किया जाएगा परशन साथ बकाया मांग किसे कहते हैं उत्तर अंसपुंजी गे सम्मंद में कंपनी द्वारा गई वहरासी जिसका अंसदारी ने भुगतान नहीं किया गया है बकाया मांग कहलाती है पर्शन आठ लेखंगन कीमपनी में बकाया मांग को किस परकार लिखा जाएगा उत्तर बकाया मांग को अंस पुंजी शिर्षक में मांगी गई पुंजी से गटा कर लिखा जाता है पर्शन नो क्या बकाया मांग राशी पर कमपनी द्वारा व्याज वसूल किया जा सकता है यदि हां तो कितना हां कमपनी द्वारा साड़नी एफ के अनुसार दस परतिसत वार्शिक दर से व्याज वसूल किया जा सकता है पर्शन दस अग्रिम मांग राशी क्या है उत्तर एक कम्पनी को यदि उसके अंतर नियमों में वर्णित हो नय मांगी गई मांग राशी के समन्ध में प्राप्त राशी को स्विकार कर सकती है जो अग्रिम मांग कहलाती है पर्शन ग्यारा चिथे में अग्रिम मांग राशी को किस सिर्षक से दर साया जाएगा उत्तर चिथे में इसे चालुदाईत्य शिर्षक के उपसिर्षक अन्य चालुदाईत्यों के अंतरगत दर साया जाता है साड़नी एफ के अनुषार, अग्रिमांग की रासी पर कम्पनी 12.3 दर्शी भ्याजər सकती है परस्न तेरा, एक कम्पनी अंसों का निर्गमन क्यों करती है उत्तर एक रोकड नगद रासी के अतिरिक्त किसी अन्य परतिफल के लिए या दो रोकड के लिए कर सकती है पर्षन चोदा रोकड के आलावा किसी अन्य परतिफल के लिए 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 अन्य उत्तर जब एक कमपनी को अंसों के निर्गमन की राशी चेक ड्राफ या अन्य रूप से प्राप्त होती है तो ये रोकड के लिए अंसों का निर्गमन कहलाता है। देव राशी क्या है, उत्तर जब अंसों के निर्गमन पर समस्त राशी आवेदन पत्र के साथ देव हो, एक मुष्ट देव राशी कहलाती है, प्रेशन अठारा, संपून राशी किस्तों में देव कब कहलाती है, उत्तर अंसों के निर्गमन की राशी विभीन इस्तरों पर, यथा आवेदन आमंटन तथा एक या अधिक मांगों पर देज हो तब किस्तों में देराश ही कहलाती है प्रेश्न गुन्दीश सारवजनी कमपनी किन दो में से एक परकार के अंसों का निर्गमन कर सकती है उत्तर ए सम्मुले पर अंसों का निर्गमन या प्रेमियम परव्याजी पर अंसों का निर्गमन कर सकती है प्रेश्न बीश सम्मुले पर निर्गमन क्या है उत्तर जब अंसों को उनके अंकित मुले पर ही निर्गमित किया जाता है तो इशे सम्मुल्ले पर निर्गमन कहते हैं, जैसे एक अंपनी द्वारा दस वाले किसी अंस का Нिर्गमन रुपे दस परती अंस करना, प्रश्न 21 प्रीमियम पर व्याजी पर निर्गमन क्या है, उत्तर जब अंसों को उनके अंकित मूले से अधिक मूले पर निर्गमीत किया जाता है तो ये अंसों का प्रीमियम पर या परव्याजी पर निर्गमन कहलाता है जैसे एक कमपनी द्वारा रुपी 10 वाले अंसों का निर्गमन रुपे 15 परतियंस की दरपर करना प्रश्न 22 क्या कमपनी अपने अंसों का निर्गमन बट्टे पर कर सकती है यदि हाँ तो क्यों और नहीं तो क्यों नहीं उत्तर पुर में कमपनी अपने अंसों का निर्गमन बट्टे पर भी कर सकती थी लेकिन कमपनी अधिनियम 2013 की दारा 53 के अनुसार कोई भी कमपनी अपने अंसों का निर्गमन बट्टे पर नहीं कर सकती है धारा चोवन के अनुसार श्वेट समताँ अंस बट्टे पर निर्गमित किये जा सकते हैं प्रस्न 23 बट्टा किसे कहते हैं ये कितने परकार का होता है उत्तर सामानेत है किसी उत्पाद पर निर्माता द्वारा छूट या कटोती जो अंकित मुले से कम करके दी जाती है उसे बट्टा कहते हैं ये दो परकार का होता है एक व्यापारी बट्टा व्यापारी बट्टा व्यापारी बट्टा किसे कहते हैं उत्तर जब निर्माता अपने गरायक को अंकित मुले अथ्वा विक्रे मुले पर एक निश्चित दर्से कटोती देता है तो उस छूट या कटोती को व्यापारी बट्टा कहते हैं पर्शन 25 नगद बट्टा किसे कहते हैं उत्तर गरायक को तुरंत अथ्वा एक निश्चित अवदी के अंदर नगद बुक्तान करने के उद्देशे से जो छूट दी जाती है उसे नगद बट्टा या रोकड़ बट्टा कहते हैं पर्शन 26 क्या बट्टे का लेखा पुस्तकों में किया जाता है उत्तर हाँ नगद बट्टा का लेखा पुस्तकों में अवश्य किया जाता है बट्टा दिये जाने पर बट्टा खाता डेविट किया जाता है और बट्टा प्राप्त होने पर बट्टा खाता क्रेडिट किया जाता है प्रशन 27 स्वीट सम्ता अंस किशे कहते हैं उत्तर स्वीट सम्ता अंस से तात्प्रे ऐसे अंसों से है जो कमपनी के करमचारिया किसी अन्य लाप परदाता या हितेशी का रियायती मुल्य पर आमंडित किये गए हो परशन 28 अंस निर्गमन की परिक्रिया क्या है उत्तर एक सारोजनी कमपनी द्वारा अंसों के निर्गमन हैतु कमपनी अधिनियम 2013 तथा भारतिय पर्ति भूतियें विनिमेबोर द्वारा इस समंध में जारी दिशा निर्देशों का पालन करना पड़ता है परशन 29 कमपनी अधिनियम 2013 और भारतिय पर्ति भूतियें विनिमेबोर के दिशा निर्देशों की अनुशार अंसों के निर्गमन की परिक्रिया के महत्वे पून बिंदु क्या है उत्तर एक प्राइवीवरण निर्गमन दो अंसों के लिए आवेदन तीन अंसों का आमब क्या है उत्तर कमपनी अधिनियम 2013 की धारा 270 के अनुशार पर विवरण एक लिखित सूचना परिपत्र या अन्य प्रलेख होता है जो एक समामेलित संस्ता की पर्ति भूतियों का क्रिये कर या अभिधान करने एतु जनता से प्रस्ताव आमंत्रित करता है अर्थात प्रेव जनी कमपनी की पर्ति भूति क्रिये करने के लिए दिया जाने वाला आमंत्रण है पर्ष्ण 31 प्रेविवरण निर्गमन में कौन सी बातों का उलेख होता है और इसका उद्दे से क्या होता है उत्तर प्रेविवरण में सामाने ते कमपनी का इधियास मुख्य उद्दे से वर्तमान ब्यापार परिजन योजनाओं की जानकारी एम परबंद आधी का विरण दिया जाता है। अंस निर्गमन एतु एक सारवजनी कंपनी प्रेविवरण का निर्गमन करती है। प्रेश्ण 32 अंसों के लिए आवेदन क्या है। उत्तर प्रेविवरण के आधार पर जो व्यक्ति कंपनी के अंस खरीदना चाते हैं, वे निर्धारित आवेदन पत्र भरकर आविश्यक निर्धारित राशी के साथ कंपनी के बेंग में जमा कराते हैं। प्रश्न तेतीस आवेदन पत्र के साथ जो राशी जमा कराई जाती है उसे क्या कहते हैं उत्तर उसे आवेदन की राशी कहते हैं प्रसन 34. आवेदन पर कितनी रषी प्राप्त करना हावशक है उत्तर कंपनी है धिनियम 2013 की धारा 49 दो के अनुषार आवेदन परतेक परती भूती के अंकित मुले का कम से कम 5 परतिसत प्राप्त करना आवशक है या हो है धनराशी जो सेबी दुआरा कानुन बनाकर इस समंद में निर्धारित की जाए तदानुसार अंस आवेदनराशी अंस के निर्गमन मुले के 25 परतिसत से कम नहीं होनी चाहिए प्रश्ण 35 अंसों का आमडन किसे कहते हैं उत्तर अंसों के आमडन से आसए अंसों का आवेदकों के मद्दे बंटवारा करने से हैं ये कारिय संचालक मंडक द्वारा अधिनियम के विभिन प्रावधानों के तैत किया जाता है एक आवेदक को अंस आमडन्टित होने के उपरान थीवे अंस धारी बनता है अंस आवंटन से पूर्वे एक सार्वजनी कंपणी किन प्रावधाना का पालन करना होता है। प्रति भूतियों का आबंटन तब तक नहीं किया जा सकता है कि जब तक की परविवरण में वर्णित नियूंतम राज्षी के लिए अभिदान प्राप्त नहीं हो जाए शेवी के निर्देशों के अनुसार कंपनी तब तक आमधन नहीं कर सकती जब तक कि उसे संपूर्ण निर्क्रमन के कम से कम 90 परतिसत के बराबर अभिदान प्राप् उत्तर धारा 43 के अनुसार कंपनी द्वारा जनता से परति भूति के अभिदान एतू आविदान से प्राप्त राशी को अनुसुचित बेंक में पर्थक से खोले गए खाते में जमा रखना आवश्यक है पर्षन 49 अंसों के आवटन से पूर्व कमपनी द्वारा नियूंतम अभिदान राशी प्राप्त करने के अवदि क्या है उत्तर धाराग 49 तीन के अनुसार यदि किसी कमपनी को प्रेविवरन निर्गमन की तिथी से 30 दिनों या शेवी द्वारा निर्धारित समय शीमा के अंदर नियूंतम राशी प्राप्त नहीं होती है तो कमपनी को आवेदन पर प्राप्त धनराशी को निर्धाती समय में निर्धारित विदी से लोटाना होगा नियूंतम अभिदान राशी की गणना के लिए अंसों की उन रक्मों को सामिल नहीं किया जाएगा जो मुद्र के अत्रिक्त किसी अन्य रूप में दे हो प्रशन चालीस इस्टाक अक्षेंज को आवेदन क्या है उत्तर जनता को अंस निर्गमन से पूर्व एक कम्पनी को एक या अधिक माननेता प्रदाप्त इस्टाक अक्षेंज में उन अंसों के लेन देन की अनुमति एतु आवेदन क किया गया है प्रशन 41 आवेदन पत्र जारी करना क्या है उत्तर जिन आवेदकों को अंसों का आवेदन किया गया है कम्पनी सची उन आवेदकों को आवेदन पत्र बेजता है जिन आवेदकों को कोई अंस आवेदन नहीं किये गए हैं तो उन्हें खेद पत्र के साथ उन से प्राप्त आवेदन राची उचित माध्यम से लोटा दी जाती है प्रस्ण बैयालीस रेजिस्ट्रार को आवंटन रिटन बेजना क्या है उत्तर आवंटन कारिये पूर्ण हो जाने के बाद कमपनी को आवंटन के 30 दिनों के बीतर अथ्वा रेजिस्ट्रार द्वारा बड़ आलक द्वारा इस आसर का गोष्णा पत्र भी वेजा जाता है कि कमपनी द्वारा आवंटन सम्मंदी सभी समस्त वेधानिक आवश्यक्ताओं की पूर्ती कर ली गई है पर्शन 43 अंस परमान पत्र क्या है उत्तर अंस परमान पत्र उसमें निर्दिष्ट अंसों पर किसी सारव मुद्रा के अनुसार जारी किया गया प्रमान पत्र इस बात का पर्थम द्रश्टा साक्ष है कि उसमें लिखित अंसों का हुए स्वामी है ये प्रमान पत्र अंस दाय के स्वामीत्व का पर्थम द्रश्टा साक्ष है सहित्व स्वामियों में से पर्थम नामित्व उत्तर अंसों के अविदान एतु जन्ता को आमंत्रित करने तु किये गए प्रस्ताव को प्रारंबिक सार्वजनिक निर्गमन प्रस्ताव का जाता है। प्रश्न पेंटारीस अंसों पर मांग क्या है उत्तर आवे दिन पत्र के साथ एवं अंस आमंटन पर मांगी गई राशियों के पश्चात यदि अंसों पर देई राशि का कुछ भाग सेस रहता है तो कम्पनी इस राशि को किस्तों में वसूल करती है। एसी परते किस्त अंसों पर याचना या मांग कहलाती है। टेरा की साड़नी एफ को प्रावधान में लागू होंगे। परसल उत्तारीस राश एव में अंसों पर मांग के क्या प्रावधान है। दो मांगों के मद्ध कम से कम एक माह का अंतरों नावशक है। दो, किसी मांग की राशी अंसों में अंकित मूले के 25 पर 30 सच से अधिक नहीं होगी। तीन, अंसदारकों को राशी चुकाने के लिए कम से कम, 14 दिन पूरुवर सूचना दी जाएगी। चार, एक ही वर्क के सभी अंसों पर मांग की राशी एक समान होनी चाहिए। पांच, यदि कोई अंसदारी अंसों पर देव मांग की राशी का निर्धारी तिथी तक भुगतान नहीं करता है तो कमपनी, बकाया राशी पर भुगतान की दे तिथी से भुगतान की वास्तविक तिथी तक की अवधी पर 10% वार्शी की दर्शे ब्याज उसूल कर सकती कुछ अंसदारियों द्वारा ने मांगी गई राशी को आमंटन या मांग राशी के साथ बेज दिया जाता है जो भविश्य की मांगों से सम्मंदित होती है। पर अग्रिम अवधी के लिए अधेकतम 12% वार्शिक दर्शे ब्याज जय होगा। धन्यवाद।